तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे खुश होंगे। तो ये वीडियो है अम्मा के घर से आने के बाद का क्योंकि अभी आपने देखा था कि केक कटिंग हुई थी अम्मा के यहाँ हुआ था केक कट हुआ था तो वहाँ से हम जब वापस आए थे तो फिर मैंने यहाँ पे आके क्योंकि गुनगुन को पसंद है छोले भटूरे बस उसको उससे ज़्यादा अच्छा और कुछ भी नहीं लगता है तो ये बच्चे पूजा करने लगे थे क्योंकि शाम हो गई थी। तो ये इनका रोज़ का नियम है, शाम को ये दोनों पूजा करते हैं तो ये दोनों पूजा करने लगे थे और आज बसंत पंचमी थी इसलिए आ, वो वाली पूजा तो हमने सुबह ही कर ली थी लेकिन ये शाम को ये बच्चे ही करते हैं। तो इस तरीके से ये दोनों रामायण पढ़ रहे थे और यहीं पे मैं छोले बनाने की तैयारी कर रही थी। तो बस हमारे यहाँ पे ये बच्चे पूजा कर रहे हैं, मैं यहाँ पे छोले बना रही हूँ। और छोले वैसे मुझे बनाना था सुबह, लेकिन क्या हुआ था कि रात में मैं उनको भिगा भिगाना भूल गई थी तो मैंने फिर सुबह ही डाल दिए थे और मैंने सोचा चलो शाम को बना देंगे, तो इसलिए मैंने सुबह नूडल बनाए थे और आप लोगों ने उनके साथ शेयर भी किया था। और ये देखिए इस तरीके से शाम को अपना पूजा कर रहे हैं दोनों। और तो यहाँ पे संयोग और ये आरती करने लगे हैं शाम की, और संयोग बजाते हैं शंख, और इनको शंख बजाने का शौक़ है तो ये इन्होंने प्रैक्टिस की हुई है। देखिए आप किस तरीके से बजा रहे हैं। और ये देखिए, तो अभी उतना अच्छा तो नहीं बजा पाता है लेकिन बजाता है तो थोड़ा सा बजा लेता है। और ये देखिए बस इतना ही बजा पाते हैं ये, और आगे प्रैक्टिस करते रहेंगे तो सीख जाएंगे। और इसके बाद बनाएंगे हम छोले। तो छोले बनाने के लिए मैंने सिंपल ही बनाऊंगी मैं, क्योंकि कोई गरम मसाले वगैरह जो है खड़े गरम मसाला भी नहीं डालती हूँ मैं, और वैसा वाला भी नहीं डालती हूँ, क्योंकि गुनगुन को गरम मसाले कम ही पसंद है और हमारे यहाँ वैसे भी मसाला कम ही खाया जाता है। तो ये पेस्ट बना लिया था मैंने अदरक लहसुन प्याज और टमाटर हरी मिर्ची का, तो ये डाल देंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। और बाकी के जो सूखे मसाले होते हैं पाउडर फॉर्म में जो हम यूज़ करते हैं, धनिया मिर्ची हल्दी, ये भी डाल देंगे साथ में, तो इसको भी अच्छे से भून लेंगे। और इसके बाद डाल देंगे हम छोले मसाला। छोले मसाला ज़रूरी होता है क्योंकि अगर छोले बना रहे हैं और छोले मसाला नहीं डालते हैं तो वो नॉर्मल सब्ज़ी जैसी लगने लगती है। तो छोले मसाले से ही वो छोला जैसा लगता है, मुझे ऐसा लगता है। और ये देखिए बॉईल करके रख दिए हैं मैंने छोले, तो बस अब ये भुन जाएगा मसाला हमारा तो हम डाल देंगे छोले। और मैं तो इसी तरीके से बनाती हूँ और बच्चों को बहुत पसंद भी आते हैं। मेरे बच्चे मतलब बहुत ज़्यादा खाते हैं छोले और भटूरे, उनको मतलब भटूरे संयोग को पसंद है, छोले गुनगुन को पसंद है। वो दोनों मतलब गुनगुन को उतना ज़्यादा भटूरे पसंद नहीं है, लेकिन वो छोले ही खा ज़्यादा खाती है और संयोग है तो वो भटूरे वो खा लेते हैं, वो छोले के साथ नहीं खाते हैं, वो ऐसे ही भटूरे खा लेते हैं, क्योंकि हल्का सा नमक होता है। और हम लोगों का क्या है, हम लोग तो जो भी बनता है सब खा लेते हैं, पसंद तो मुझे भी है। <laughs> तो बस इस तरीके से हमारा आज का खाना जो है रात का तैयार हो रहा है। तो अम्मा के यहाँ से आने के बाद हमने बनाए थे, क्योंकि मैं भूल गई थी, मैंने बताया इनको रात में डालना, तो सुबह डाले थे, फिर तो शाम को ही बनने थे। और पानी इसी हिसाब से डालूँगी, मेरे यहाँ थोड़ा सा रसा खाया जाता है, इनके इनको ज़्यादा मतलब रसा पसंद है, तो पानी डाल दूँगी और इसके बाद ढक दूँगी। बस थोड़ा सा ही पकाना है, छोले तो बॉयल है ही, बस पानी को थोड़ा सा पकाना है। इसके बाद हम मैदा ले लेंगे, तो इसमें मैंने दही पहले से डाल रखा है और उसमें इनो डाल के, नमक डाल के, थोड़ा सा ऑयल कोई भी डाल के और आटा गूँथ लेंगे, जैसे कि हम मतलब थोड़ा सा गीला रखते हैं इनका भटूरे का। तो बस, और तुरंत ही मैंने बना लिए थे, मतलब मैंने दस मिनट भी नहीं रखा था, क्योंकि ये लोग खाने के लिए बैठ चुके थे बच्चे, और सब्ज़ी मेरी बन चुकी है। और जब मैं ये आटा लगा रही हूँ तो ये लोग खाने को बैठ गए थे, तो फिर मैंने दस पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए भी नहीं रख पाई थी मैं इसको, तो थोड़ा सा हार्ड मतलब बने थे, वैसे फूल भी रहे थे, सब हो रहा था, लेकिन <laughs> उसके बाद थोड़े से हार्ड से लग रहे थे दे, देखने में, खाने में तो टेस्ट अच्छा था। तो सब्ज़ी भी हमारी बन चुकी है, हरा धनिया डाल के इसको अलग कर देंगे और बस सेंक लेंगे हम अपने भटूरे। तो भटूरे जो हैं संयोग के फेवरेट हैं, तो सब्ज़ी भी बहुत अच्छी बनी थी और मैं सिंपल ही खाती हूँ, हमारे यहाँ सिंपल सब्जियाँ ही खाई जाती हैं। इसके बाद देखिए, हाँ इसके बाद केक कटिंग होना है अभी, और ये वाला केक ला के रख दिया था इनके पापा ने, और हम लोगों को पता नहीं था, हम लोग तो अम्मा के यहाँ चले गए थे, उस बीच में उन्होंने ला के रख दिया था ताकि ये मना कर रही थी तो नहीं, उन्होंने पहले कहा ठीक है नहीं लाते हैं, लेकिन जब नाना के यहाँ इसने काट लिया तो उन्होंने कहा चलो जब नाना का <laughs> केक काट दिया तो यहाँ भी काट लेगी एक, तो वो भी अपना लेके आ गए थे कि चलो, तो मानता नहीं है ना मन <clears throat> माँ बाप का, तो वो लेके आ गए थे, तो फिर इसका भी कट गया था। और देखिए सहयोग साथ में काटेगा, मतलब इसका बर्थडे होगा तो जी <laughs> तो अपना तो काटता ही है, मतलब हमारे यहाँ जिसका भी बर्थडे होता है, किसी का भी हो घर में, केक संयोग ज़रूर साथ में बैठ के काटेगा, इसकी ये वो होती है। तो ये देखिए अब इनके गुनगुन के पापा जो हैं गुनगुन को खिला रहे हैं केक, और चूँकि इनको ये किसी ने मतलब किसी ने क्या उन्हें पता है इसमें अंडा होता है, तो गुनगुन ये कह रही है कि पहले इसको खिला दो, नहीं तो वो बुरा मान जाएगा। तो देखिए पहले इसको खिला दिया, नहीं तो ये बुरा मान जाता है कि सब कुछ उसी के लिए करते हैं, दिद्दू के लिए, मेरे लिए कुछ नहीं करते हैं। और ये देखिए ये चाकू से इसलिए खिला रहे हैं कि इनको ये है कि ये अंडा वाला होता है, इसमें अंडा होता है तो ये हाथ से नहीं छूते हैं, लेकिन खिला देंगे और मैं भी खिला दूँगी फिर, लेकिन मैं खा लेती हूँ। ये नहीं खाते हैं, ये छूते भी नहीं हैं, लेकिन मैं खा लेती हूँ क्योंकि मैं खुद नहीं बनाती हूँ ना मैंने देखा है कि इसमें अंडा है। और जिस चीज़ को हमने देखा नहीं है तो <laughs> आ, मुझे नहीं पता क्या है। ऐसे तो बाहर की इतनी सारी चीज़ें होती हैं, पता नहीं किसमें क्या मिला होता है और क्या क्या हम इस्तेमाल करते हैं, क्या क्या नहीं करेंगे। तो इस चक्कर में जैसे बिस्किट खाते हैं, ब्रेड खाते हैं, तो इसमें भी ये ईस्ट पड़ता है, तो ये भी अंडा से ही होता है। तो क्या क्या नहीं करेंगे, तो मैं खा लेती हूँ, लेकिन ये नहीं खाते हैं। तो सबका अपना अपना नज़रिया होता है, उसमें कुछ नहीं है। तो चलिए मैं अब बच्चों को खाना खिला देती हूँ। तो मैं सेकने लगी थी भटूरे, तो ये भटूरे के ऊपर की जो परत होती है ना वही चिपक गई। मैंने सेक के एक भटूरा इसी के मतलब मैदे के ऊपर रख दिया था, तो ये चिपकी हुई है, तो आपको दिख रही होगी। तो बस अब मैं सेक दूँगी भटूरे और लगा दूँगी थाली, तो बच्चे खा लेंगे, उसके बाद हम लोग खा लेंगे। और फिर इसके बाद बच्चे पढ़ाई करने को बैठ जाएंगे क्योंकि एग्ज़ाम इनके सर पे है। तो गुनगुन का बोर्ड है, एग्ज़ाम है, टेंथ है इस साल, तो उसको शुरुआत में तो शुरू से जब स्कूल ओपन होते हैं तो बच्चे लापरवाही करते रहते हैं, लेकिन जब परीक्षा सर पे आ जाती है तो फिर उनको <laughs> लगता है कि अब हम कितना पढ़ लें। तो वही हाल गुनगुन का भी है। तो ये देखिए भटूरे और कढ़ाई हो गई है बहुत ज़्यादा गर्म, तो धुआं निकल रहा है उससे, और मैंने स्टील वाली चढ़ा दी थी तो ये बहुत जल्दी हो जाती है, लोहे वाली थोड़ा सा कम होती है। तो ये देखिए भटूरे हमारे बन गए हैं और अब लगा दी है गुनगुन ने थाली। तो बस अपने लिए ही, बच्चों के लिए ही लगाई है अभी फ़िलहाल। तो ये देखिए ये छोले हैं और ये देखिए ये केक है। तो ये वो वाला केक है जो नाना के यहाँ कटा था, क्योंकि नाना और अम्मा पापा जो हैं लड़की का नहीं खाते हैं तो वो अपना अपना मंगवा लेते हैं ताकि वो खा सकें। और ये भी यही वाला केक खाते हैं क्योंकि वो अंडा वाला नहीं खाते हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा हम भी ले आए थे, वो बाकी का हम वहीं दे आए थे उन्हीं लोगों को। तो बस थाली लग गई है, आप लोग भी आके गुनगुन के बर्थडे का खाना खाइए और बताइए कैसा बना था। तो आज के लिए बस यही है, बाय बाय दोस्तों।